अस्सलाम वालेकुम welcome to new video fresh video में सब लोगों का स्वागत है। तो गाइस जो गाइस आप लोग एक मंजिल ये देख रहे हो, जितना छोटा ये लग रहा है, इतना छोटा है नहीं, ये लगभग पंद्रह से सोलह सौ स्क्वायर फीट का है। और एरिया जो गाइस नया वाला building बन रहा था, उसका सरफेस एरिया काफ़ी बड़ा है। और बेसिकली जो नया हमारा पुराना वाला building है, वो तो बहुत बड़ा है, लेकिन पुराना वाला building में अभी खर्चा करना इतना ज़्यादा बेनिफिट नहीं होगा, क्योंकि उसका छत कुछ ज़्यादा ही बड़ा है। और लगभग वो तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, जिस हमारा जो ये पंद्रह सौ सोलह सौ स्क्वायर फीट का जो बन रहा है, इससे लगभग बोल सकते हो दस गुना बड़ा होगा। वो छत जितना छोटा लग रहा है उतना छत छोटा है नहीं, उसके ऊपर आराम से फुटबॉल खेला जा सकता है, काफ़ी बड़ा है सामने वाला जो हमारा दुकान का building है। इसलिए हम लोग पीछे की तरफ एक और building बना रहे हैं, जो ये जो बंद बना रहे हैं ये लोग, ये पाँच मंजिला के लिए है और ये पूरा नया बनाने बनाने वाले हैं। और आप लोग जो देख रहे हो तो गाइस ये कैसा पाँच मंजिला है, तो गाइस इसके अंदर बेसिकली एक मंजिला, एक से दो मंजिला तक अंदर गड़ा हुआ है इसका बीम्स, उससे भी ज़्यादा लगभग काफ़ी ज़्यादा गड़ा हुआ है। और इसको बनाने के लिए हम लोगों को लगभग एक महीने का वक्त लगा, पूरे एक मंजिला बनाने के लिए दो से ढाई महीना लगा, ढाई महीना लगा आप बोल सकते हो। लेकिन सबसे ज़्यादा खर्चा और बेसिकली सबसे ज़्यादा वक्त लगा इसका बीम बनाने के लिए एक एक, और एक एक बीम बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा खर्चा हुआ। यहाँ पे लगभग सोलह से बीस बीम्स है और <clears throat> एक एक बीम काफ़ी ज़्यादा मजबूत मजबूती से बनाया जा रहा है और काफ़ी मोटे मोटे है। और ये जो कहते हमारे पुराने building है वो चार मंजिले के बीम से बना हुआ है और ये पाँच मंजिला या फिर छः मंजिला बोल सकते हो। तो गाइस ये पाँच मंजिला बोल सकते हो आप लोग, पाँच मंजिला तक ही बनाएंगे, लेकिन ऐसे तो ये छः मंजिला के लिए बना रहे हैं। और रॉड भी सारे मोटे मोटे सोलह के रॉड यूज़ किए गए, सोलह अठारह का रॉड यूज़ किया गया है। जितना छोटे आप लोगों को ये वीडियो में लग रहा होगा इतना छोटा है नहीं, ये सारे रॉड्स और सरफेस एरिया काफ़ी बड़े हैं। आप लोग जब आंखों से देखो तो समझ जाएगा। और ये वीडियो तब की है जब मैं ये यहाँ पे काम स्टार्ट होता हुआ था और मैं बेसिकली यहाँ पे आया था, क्योंकि ये एक नया building है, इसके ऊपर बहुत सारे चीज़ बनाने के लिए मैंने सोचा था बेसिकली। इसके सेकंड फ्लोर तक हम लोग किराए पे देने वाले हैं, फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर, और उसके बाद कुछ प्लास्टर वगैरह बनाने वाले हैं, पापा ने बोला है, लेकिन वो धीरे धीरे होगा। लेकिन ये सेकंड मंजिल तक अभी बनाएंगे और ये लगभग ढाई तीन महीने में आप लोगों को सेकंड मंजिल तक कंप्लीट होना चाहिए। रोज़े से पहले हम लोगों ने सोचा था कंप्लीट होने के लिए, रोज़े से एक दिन पहले हमारा फर्स्ट फ्लोर का छत कंप्लीट हुआ था और आपने छत भी देख लिया है फर्स्ट वीडियो में। तो वही वो छत हम लोगों का एक रोज़े के बिल्कुल रमज़ान के महीने के एक दिन पहले ये कंप्लीट हुआ था छत। और ये पूरा अभी बेसिकली बोल सकते हो जनवरी का फरवरी जब ये शूट हो रहा होगा, मुझे डेट तो याद नहीं है, लगभग ढाई महीना लगा एक मंजिला कंप्लीट होने में। और ये सबसे ज़्यादा मुश्किल टास्क था बेसिकली एक सड़क के किनारे बोल सकते building खड़ा करना, क्योंकि सब कुछ बेसिकली मैनुअली हो रहा था और बड़े बड़े मशीनों के उपयोग ज़्यादातर कम ही यूज़ किया गया है, क्योंकि इसके अंदर दिमाग मेरे पापा का है।
और ये सारा।
जो गाइस ये सब कुछ दिमाग बेसिकली पापा का है, जो गाइस ये सब कुछ मैनुअली करने वाले थे और वहाँ पे पापा ही बैठे हुए हैं। पापा देख रहे हैं कहाँ पे कितना ज़्यादा खर्चा हो रहा है। तो गाइस ये जो गाइस मिस्त्री वगैरह ने बोला था, एक डिमांड तो की थी इतना खर्चा होगा, पाँच मंजिले का भीत के साथ एक मंजिला बनाने के लिए जितना खर्चा होता है उससे आप लोग पाँच मंजिला आराम से बना सकते हो। लेकिन यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही खर्चा हो रहा है, क्योंकि बीम बनाने पे ही बहुत ज़्यादा खर्चा हो गया था। और ये इंजीनियर्स और ये मिस्त्री वगैरह जो बोले हैं, इतने पैसे में फर्स्ट मंजिला कंप्लीट हो जाएगा। सबसे बड़ा मुश्किल टास्क ये फर्स्ट मंजिला बनाना ही है, क्योंकि सेकेंड मंजिला बनाने के लिए तो भाई इसका था बेसिकली हंड्रेड परसेंट से थर्टी परसेंट खर्चा होगा सेकेंड मंजिला बनाने के लिए। और थर्ड मंजिला सिंपली एक छाती तो बनाना है सेकंड मंजिला के लिए, उसमें कितना खर्चा आएगा। तो गाइस लेकिन ये फर्स्ट मंजिला बनाने के लिए बहुत ज़्यादा खर्चा हो गया और काफ़ी एरिया भी बढ़ा लिया है। और ये जो फर्स्ट मंजिला का जो हाइट है ये काफ़ी ज़्यादा है, नॉर्मल घर से तो काफ़ी ज़्यादा है, एक नॉर्मल घर से दो गुना ज़्यादा ऊंचा होने वाला है सिर्फ फर्स्ट मंजिला। दिखने में आप लोग को छोटा लग रहा होगा, लेकिन ये इसका जो गाइस फर्स्ट मंजिला है ये लगभग उन्नीस फीट से बीस फीट होगा एक मंजिला का हाइट। लगभग आप लोग जितना सोच रहे हो एक घर एक कमरे से काफ़ी ज़्यादा ऊंचा होने वाला है। आप ऊपर का छत टच नहीं कर पाओगे बेसिकली सिंपली बोलो तो। हमारा जो पुराना दुकान है वो बेसिकली वो भी 19 फीट का हाइट का है, वो काफ़ी ऊंचा है। बेसिकली उसको छत में टच करना मुश्किल नहीं, नामुमकिन हो जाता है। उसी को ही छत को लेवल करने के लिए इसको भी बेसिकली उसी प्रकार से बनाया जा रहा है 19 फीट हाइट के लिए फर्स्ट मंजिला। तो गाइस पहला मंजिला हम लोग 19 फीट मतलब लगभग दो मंजिला से एक मंजिला बनाने वाले हैं। और उसके बाद जो गाइस मंजिल बनने वाला है सेकंड फ्लोर या फिर थर्ड फ्लोर, वो हम लोग बेसिकली नॉर्मल जैसे बनता है बारह फीट तेरह फीट या फिर दस फीट उस उसी प्रकार का बनाने वाला है। लेकिन फर्स्ट फर्स्ट मंजिल हम लोग को ऊंचा बनाना पड़ेगा काफ़ी ज़्यादा। तो गाइस वैसे तो हम लोग ज़मीन से हमारे छत की देखें तो गाइस ये हमारा पूरा छत की ये पच्चीस फीट है, पाँच फीट ऊपर उठने वाला है अभी ज़मीन से ये पाँच फीट ऊपर उठेगा, उसके बाद वहाँ से लगभग बीस फीट ऊँचा होगा ये फर्स्ट मंजिला। तो गाइस मैं आप लोग को इतना कुछ डिटेल में क्यों बता रहा हूँ, तो गाइस आप लोग भी जब बनाने जाओगे, आप लोग जो गाइस जितने लोग अब ये buildings, अभी तो बहुत से लोग घर बनाने वाले हैं, बहुत से लोग अपने ऑफिस बिल्डिंग्स अभी तो बनाने वाले हैं बेसिकली, क्योंकि काफ़ी दिनों के बाद बहुत से लोग काम पे बेसिकली लगे चुके हैं, क्योंकि लॉकडाउन में सब कुछ बंद हो गया था। अभी काफ़ी दिनों के बाद सब कुछ खुला है और सब कुछ ठीक ठाक है ऊपर वाले की रहमत से। तो गाइस अभी तो सब कुछ काम करना पड़ेगा और बहुत से लोग अभी करने वाले हैं। तो गाइस मैं इसलिए वीडियो बना रहा हूँ, सभी को एक अंदाज़ा लग जाए कहाँ कितना का खर्चा आएगा, कितना का सब कुछ होने वाला है। तो गाइस खर्चे की बात करें तो गाइस उसका कोई हिसाब नहीं है, सारा हिसाब पापा के पास है। और पापा ने बोला ये लगभग लगभग एक मंजिला बनाने के लिए लगभग दुगना खर्चा आ रहा है। एक नॉर्मल सोलह सौ स्क्वायर फीट में जितना खर्चा आता है सोलह सौ स्क्वायर फीट बोल सकते हो।
लगभग आप लोग घर बनाए तो गाइस आठ दस घर बन जाएगा रूम बन जाएगा बेसिकली आठ दस रूम आराम से बन जाएगा। बड़े बड़े आठ दस रूम आराम से बन जाएगा। उससे भी ज़्यादा मिडिल में एक बोलो तो एक <clears throat> ड्राइंग रूम भी बन जाएगा, इतना बड़ा इस सरफेस पे बना रहा है। और बेसिकली जितना ये हाइट का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, हाइट के लिए बहुत ज़्यादा खर्चा आ रहा है। और ये जो गाइस मिस्त्री ज़्यादातर मैनुअली काम कर रहे हैं, क्योंकि पापा का इरादा है सब कुछ मैनुअली कंप्लीट हो और धीरे धीरे कर रहे हैं, क्योंकि रमज़ान आने में अभी लगभग ढाई महीने देरी था, लेकिन जल्दी जल्दी रमज़ान आ गया था, इस वजह से सब कुछ मैनुअली से बेसिकली मशीनरी पे शिफ्ट करना पड़ा और ज़्यादा से ज़्यादा मशीन तो काम का काम पे लगाना पड़ा और लगभग रमज़ान से पहले एक मंथ तो कम से कम कंप्लीट हुआ, उससे काफ़ी ज़्यादा पापा हैप्पी थे। और जो गाइस देखा था आप लोगों ने एक महीने रमज़ान से एक महीने ये एक दिन पहले जो कंप्लीट हुआ था लगभग एक मंजिला, जो सबसे मेन था बेसिकली वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से हुआ। और मैं बेसिकली किसी भी building हमारा घर तो गाइस बेसिकली सब कुछ कभी भी वीडियो नहीं बना सका, किसी भी हमारे किसी प्रोजेक्ट पे कभी तो मैंने हमारे भी कभी भी वीडियो नहीं बना। ये मेरा फर्स्ट कुछ वीडियो है जो हमारा बन रहा है, उसके ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ। वैसे तो ये फ्लैट बन रहा है, हमारा घर तो नहीं बन रहा, लेकिन फिर भी ये मेरा हमारा पहला वीडियो होगा जो गाइस इंटरनेट पे डालने वाला है और मैं भी डालने वाला हूँ। बेसिकली मैंने कभी भी यूट्यूब पे ये सब भी डाला नहीं था और मैंने सोचा इसी वजह से मेरा कंटेंट भी बन जाएगा। और मुझे बेसिकली वैसे भी मैं मिस्त्रियों को देखने के लिए यहीं पे ज़्यादातर ज़्यादा से ज़्यादा टाइम रहता हूँ, क्योंकि पापा को दुकान में रहना होता है और <clears throat> यार मिस्त्रियों काम कर रहे हैं कि देखने के लिए काफ़ी ज़्यादा हुआ था। तो गाइज़ आप लोगों को एक ऑनेस्टली बताऊँ तो गाइज़ मिस्त्रियों ने काफ़ी अच्छा काम किया, रात दिन रात मेहनत करके ये लोगों ने कंप्लीट किया है। और आप लोग जो गाइज़ ये भीत का वीडियो दिखा रहा हूँ, ये शूट किया था लगभग आज से जब अपलोड हो रहा है तीन महीने पहले, और ये तीन महीने पहले की शूट है और ये वीडियो मेरे पास था, आज इसको देखा मैंने सोचा अपलोड कर देता हूँ। और मेरे पास कुछ और वीडियोस है, मैं सोच रहा हूँ अपलोड कर देता हूँ, मेरे पास ज़्यादा स्टोरेज नहीं है, सोच रहा हूँ सारा वीडियो हो जो भी है अपलोड कर देता हूँ। और नया मैं कंटेंट पे काम कर रहा हूँ, जो गाइस आप लोग प्रोफेशनल जो कंटेंट बनता है उसमें मैं काम कर रहा हूँ, वो वो भी जल्द आने वाला है। उससे पहले मेरे पास जो जितने भी कंटेंट है मैं सबको मैनुअली बिना एडिट के, जैसे ये वीडियो मैं बिना एडिट के नॉर्मल एडिट में डाल रहा हूँ, ऐसे ही मैं यूट्यूब पे फेसबुक पे आप लोगों को आप लोगों के लिए डालूँगा। और ये सब कुछ बेसिकली मेमोरी से डिलीट कर दूँगा सब कुछ डालने के बाद, और सब कुछ बेसिकली सारा मेमोरी खाली होने के बाद बेसिकली। और ये शोरूम बेसिकली हमारे ये छत से बिल्कुल बाजू में है और ये मारुति सुजुकी शोरूम है। और ये हमारा फाइनली एक मंजिला कंप्लीट हो चुका है। ये आज है फर्स्ट रमज़ान और रमज़ान बेसिकली कल है और बेसिकली आज बेसिकली ये छत कंप्लीट हुआ है। तो गाइस बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, आप लोग अच्छे रहिए, खुश रहिए, रमज़ान मुबारक। और फाइनली जब मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ आज लगभग सत्रह से अठारह रोज़ा कंप्लीट हो चुका है। Coming soon Eid, bye.